सो हेलो फ्रेंस एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है में इन मैजिक टीप्स यूटूब चानल में फ्रेंस आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कैसे दस्वी वालों के लिए बायलोजी का पहला चेप्टर जिसका नाम है जैव परकर्म तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बायलोजी का प्रत्रम चेप्टर जैव परकर्म से भी वाई सब्जेक्टिव कोशन जो की आपके मेटी बोर जाम के लिए काफी इंप्टेंट है अगर आप इस वर मेटी का एक्जाम देने वाले हैं तो वीडियो को सुरुशन तक देखना बिल्कुल मत भूलेगा दोस्तों चाहते हैं कि कश्या दस्वी का सर्विस रेट का इंपोटेन अब्जेक्टिव के साथ सब्जेक्टिव कोशन का एंसर के साथ पीडियो फिरी में डाउनलोड करना तो वीडियो के डिशन बक्स में दिये गए मुवाइल एप को डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलेगा तो चले फिरी शिबनाजच मैगवाए पहला कोशन को देख लेते हैं है दोस्तो जैसा कि आज से मुवाइल स्कीन पे पहला स्वाल देख पार हैं पहला स्वाल में पुछा गया है पोसन किशे कहते हैं ये कितने परकार की होते हैं दोस्तों आज सभी बता दें कि ऐसे स्वार्मेटी एक्जाम में दो मार्ग से पुछे जाते हैं कि आखित पोसन होता क्या है और इसके कितने परकार होते हैं तो कोसन का बिलकुर सही जबा कुछ इस परकार से लिखेंगा कि पोसन वह जटिल जव परकर्म है जिसमें जीव किसी रूप में भोजन गरहन करते हैं जो समझ दैवी क्रियाओं के संचारन में सहायक होते हैं उसे पोसन कहते हैं अब हम लोग बात करते हैं कि आखित पोसन के कितने परकार होते हैं तो दोस्तों आज सभी बता दें कि पोसन के दो परकार होते हैं एक होता है स्वा पोसन औ कि Amoeba में पोसनक्रिया को समझावे अर्थात Amoeba में पोसनक्रिया के बारे में आज सभी को तिरियर्स में लिखना होगा तो कोशन का बिलकुष सहीजवा कुछ इस परकार से लिखेंग्याव कि Amoeba एकोस्किये जीव है यानि अमीबा में कुशकाव की संख्या एक होती है जिसे कारण अमीबा को एकोस्कियोजीव कहा जता है जो कूटपाद के द्वारा भोजन को घेर कर खाद धानी में ले जाता है जिसमें उपस्तिति जाइम भोजन का पाचन अमली माध्य में करते हैं और अनपचा भोजन अम अगला स्वाल है परकास संसलेशन क्या है इसके अवस्यक पदार्थों को लिखे तो यह दोस्तों परकास संसलेशन होता क्या है कुशन का सही जबाब इस परकास लिखें ग्याब कि सभी हरे पादब सूर्ज के परकास के उपस्तिती में वाईमंड़ से सी ओ टू यानि कर्बन डायक्साइड गरहन करते हैं तथा पतियों में उपस्तित क्लोरोफिल की सहाइथा से सूर्ज के विकरन उर्जा को रसाइनिक उर्जा में बदल देते हैं साथ ही सी ओ टू यानि कर्बन डायक्साइड मुक्त होती है जिसे परकास संसलेशन कहते हैं एक बार फिसे सम फ्रेरन उर्जा को रसानीक उर्जा में बदल देते हैं साथ ही CO2 यानी कर्बन ्डाई अक्स्ताइड मुक्त होती uis जिसे परकास you कियते हैं तो आपने जना कि आखिर परकास नश्लेशन कहते किसे हैं उसके बार में आप यह जानेंगे कि परकास नंसनने के अवस्य अवस्य पदार्थ कौन कौन से होते हैं तो आज से भी इस परकास लिखेंगे कि परकास संसलेशन के लिए अवस्य पदार्थ निमलिखित हैं सरसे जो परकास संसलेशन के लिए इंपोर्टेंट पदार्थ है ना वो है सूर्ज का परकास उसके बाद में आज से भी लिखेंग के लिए किवास्ट एक है कि विवर में एसे स्वाल बॉश जाते हैं है कि सवसन जीर के लिए कि मंजस्याख है कि हम मिरेeg को बारें थो स्मस्त्र जाइविक हैं की टूट फूट की मरमद ब्रीधी एवं बिकास हेतू उर्जाकि और सेक्ता पड़ती है यह जो पोसंद परकर्म दोराप्राथ हमें भोजन से प्राप्त होता है यहीं कारण है कि समस्द जीवों के लिए पोसंद काफी ही अवस्यक है तो है जोस्तों चलिए हम आप सभी को अगला कोश्चन दिखा देते हैं पहला जो स्वाल हमारा कि कीनवन क्या है में एक्जाम में ऐसे स्वाल दो मार्ग से पुछे जाते हैं कि आखिर कीनवन होता क्या है तो कोश्चन का बिल्कुश सही जवाब लिखेंगे आप की वह रसायनी का विक्रिया जिसमें सुक्स्म जीव सुक्स्म जीव का मतलब होता है सबसे छोटा जीव जैसे इस्ट हो गया सरकरा का अपुन विगटन करेके सी ओ टू जीसे हम लोग कर्बन डायक्षाइड की नाम से जानते हैं तो कर्बन डायक्षाइड तथा एलकोहल एसी टिग अमल इत्यादी का निर्मान होता है ना उसे हम लोग किनवन कहते हैं इसमें कुछ उर्जा भी मुक्त होती है इसके बाद में अगरा स्वाल है कुछ मैंदू में कि जल रंधर किसे कहते हैं जल रंधर आकिर होता क्या है तो कुशन का बिलकुछ सही जबाब कुछ इस परकार से लिखना होगा आपको कि ये विशेश रचनाय जलिये पौधो या छायदार साकिये पौधो में पाई जाती है यानि जल रंधर की जो रचनाय होती है वो जलिये पौधो यानि वैसे पौधे जो जल में पाई जाती है तदा छायादार साकिय पौधों में पाई जाती है ये पतिया की सिराओं के सिर्ष पर अती सुक्ष्म छिद्र के रूप में होती है यानि पतियों के सिर्ष पर अंतिम छोटे छोटे छिद्र के रूप में होती है कौन तो जल रंद्र जिसमें पानी बुंदोर के रूप में नीश राव होता है यहीं करण है कि इसे जलमुख या जल रंद्र के नाम से जानते हैं उसके बाद में अगला स्वाल है मारा की विस्तरन किसे कहते हैं आखिर विश्रन कहते किसे हैं तो कोशन का सही जवाब कोशी इस परकार से लिखेंगे आप कि विश्रन वह किरिया है जिसमें उच्छ सांदरता छेदर से निम्र सांदरता की ओर आयतनों को या आयनों को अनुग का अविगमन होता है विश्ण में अर्ध पारगम में जीली से होकर अभी गमन नहीं होता है यह किर्या ठोस दरब और गैसो तीनों अवस्था में होती है पुश्किवाद में अगला स्वाल है हमारा कि विश्ण पोशी पोशन से आप क्या समेशती हैं आखिर विशम पोशी पोशन होता क्या है तो कुशन का सहीज बाब इस प्रकार से लिखेंगे आप कि पोशन की वह विधी जिसमें कोई जीव अपना भोजन स्वैम ना बना पाने की कारण आनने जीवों पर आशीत रहता है उसे विशम पोशी पोशन कहते हैं पोशन का वह परकर्म या पोशन की वह विधी जिसमें जीव अपना भोजन स्वैम नहीं बना पाते हैं और अपने भोजन के लिए अनने जीवों पर निर्भर रहते हैं अर्थात अनने जीवों पर आशीत रहते हैं उसे विशम पोशी पोशन कहते हैं एक्जामपट के दोड़ सभी हरेपौधे तथा अननैस्वअ पोड़ किया नामें प्रायस सभी सज्जी विसम पोड़ की होते हैं वैसके बाद में एगला स्वाल हमरा की हमारे सरीर में हेमोगलोबिन के कमी के कारण क्या परिश्ण of शक्ते हैं जब हमारे सरीर में हेमोगलोबिन के कमी होता है ना तो खुन यानि रग्द का जो रंग होता है ना वो पतला हो जाता है और आप सभी को मालम होगा कि रग्द एक तरल सन्योजी उतक है जो हेमोगलोबिन के कारण लाल दिखाई देता है हमें स्वसन्द के लिए यानि सांस लेने के लिए अवस्चाइक अक्सिएन के प्राप्ति नहीं होगी किसी म Selbst के शरीर में हेमोगलोबिन के कमी आ जाएगी ना तो सांस लेने में भी उसको कठना ही होगी जिसके कारण वस्शिगर ही ठख जायेगा हमारा भार कम हो सकता है हमारा रंग पीला पर जाएगा हमें कमजोरी अनुभाव करेंगे तो यह सबी कारण है आखिर हमारे स्टरी में हमोगरोबिन के कमी होगा है दोस्तों अग्ला स्वाल है को समय पांच में कि आंत में बिलाई पाये जाते हैं आखिर हमारे आत में बिलाई पाये जाते हैं लेकिन अमासे में नहीं पाये जाते हैं तो यह सवाल में आखिर हमासे में बिलाई पाये जाते हैं लेकिन अमासे में बिलाई आखिर क्यों नहीं पाये जाते हैं तो कोसन का बिलकुश सही जभाब कुछ इस परकार से लिखना होगा को कि आत में पचे हुए भोजन के और सोसन के कार्ज को पुरा करने के लिए बिलाई पाये जाती है। यानि आत में जितने भी भोजन होते हैं उसको पाचन करने के लिए और सोसन करने के लिए बिलाई पाये जाते हैं कि इसमें तो आत में ये और सोसन सता को बढ़ाते हैं आमासे में और सोसन का काज नहीं के बराबर होता है तो आज सभी को मालूम होगा कि जब आमासे में और सो लाब प्रद है तो स्वसंद के लीए अक्सिजन प्राफ करने के दिशा में एक जड़िये जीव के अपयक्छा है आस्टरीये जीव की Glen की सपरकार इसलिए जलियों जीवों के स्वसन की दर अस्थलियों जीवों की आपेक्षा तेज होती है, मशलिया अपने मुझ के द्वरा जल लेती है और बल पुर्वक इसे कुलोम तक पहुचाती है, वहां जल में घुली हुई अक्षिजन को रुधीर प्राप्त कर लेता है, एक बार जीवों जल में घुली हुई अक्षिजन का स्वसन के लिए उपयोग करते हैं, अर्थात असान भासे में समझ देजे, कि जल के अंदर जितने ही पाई जाने वाले छोटे छोटे जीवों होते हैं ना, उनको अक्षिजन के प्राप्ती जल के माध्यम से होती है, जल में घु होती है यानि जल में पесь जनेवाले जिऊमें कि फुलना है वो कम होते हैर सली जिऊमें एकषिजन की मात्रा ज्यादा होता है मच्प्र हैं अपने मूँ के द्वरा जल गरहन करती है और बल पुरख इसे कुलॉम तक पहुचा ती है वहां जल किसमाप दंड का प्रियोग करेंगे कोई भी वस्तु सजीव है इसका निर्धारन करने के लिए हम किसमाप दंड का उपियोग करेंगे तो कुश्चन का विल्कुश सही जवाब लिखेंगे आप कि यदर पी हम अपने चारों और अनेकों वस्तु को देखते हैं यदि हम अपन इना किसी वाहा सक्ति के गती करती है तो समझ लिजे को वो जीवित है ठीक है यदि कोई बहुकोष किये जीव सोई हुई अवस्ता में है भी आनवी गती निरंतर हो जाती है यदि वह बाहर से दिखाई नहीं पड़ती है तो उनमें गती हो रही होती है अश्पैस्ठ है कि पुरी कार से पर्याफत होता है कि तो सबसे पहले आपको ये पिचानना होगा कि एक कोश्किये जीव किसे कहते हैं और बहुत कोश्किये जीव किसे कहते हैं तो दोस्तों आसान बासे में समझ लेजिए कि जिन जीवों का सरीर एक कोश्का से मिलकर बना होता है उसे हम लोग एक कोश्का के मिलने से बना होता है ना उसे हम लोग बहुत आटा विस्तन के लियात वारा उन सबी अंगों को अक्सियन नहीं पहुश्भाती है जिसके पर नाम सरूप उनमें उपासित भोजन का अक्षी करन नहीं हो पाता है परिमानतह सरीर अंग कार्ज नहीं करते ही अतामानों जैसे जीवों की अक्षिजन को सरीर के विभिन अंगों की कुछकावें पहुचाने है तू एक तंत्र होता है जिससे हम लोग स्वासन तो कोशन का विल्कुश सही जवाब लिखेंगे आपकी जीवधारी के सरीर की परते कोशिका कार्बनिक योगी को द्वारा निर्मित होती है यानि जीवधारी के सरीर के जितने भी कोशिका होती है ना वो कार्बनिक योगी को द्वारा बना होता है जिसमें कार्बन विख्षित होती है तत्र पस्चात वो विभाजित हो जाती है जिसके जीवनकाल में उसे सभी जैविक कार्जों को करने के लिए उर्जा की असेक्ता पड़ती है जो उसे कार्मिक योगिक का विखटन से प्रावत होता है ये कार्मिक योगिक भोजन का रूप धारन कर लेते ह ये भोजन उर्जा प्राप्थी का वाहयोगिक बनाते हैं इसके बाद में आश्री पराग्राफ चेंज करके लिखेंगे कि स्वैम पोसी यानि हरे पोधे में कर्बन डायक्साइड वादावरन से प्राप्थ होती है जटील कार्णी पदार्थ बनाती हैं इसके आपको परकास स्रेसलेशन के करिया कहते हैं तो अगर आप से मेट्रिक जामें पूछे जाएं कि परकास स्रेसलेशन के करिया किसी कहते हैं तो ये इतना आप से मेट्रिक जामें लिख सकते हैं तो हे दोस्तो वीडियो लंबी ना हो जिसकान मैं से वीडियो को यहीं पेंट करता हूँ उम्मेद है कि आज सभी को वीडियो पसंदा हो तो वीडियो को लाइक करें पेने दोस्तों में शेयर करें ऐसे ही नए नए वीडियो पाने के लिए आप हमारे चानल मैथिन मैजिक टी आवाद